तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का, गुड मॉर्निंग। और आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं कंप्यूटर एप्लीकेशन के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और ये आपका SEC PAPER है। SEC PAPER का नाम क्या है? Elementary computer application software, ठीक है। तो ये पेपर है SEC PAPER 3। काम किस किस का देगा? तो Ranchi University, नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी और जितने भी ऑटोनोमस कॉलेज है जैसे Marwari college, Ranchi women's college. इसके साथ ही अगर दूसरे यूनिवर्सिटी से भी हैं और अगर आपका subject elementary of computer application software है तो डेफिनेटली आपके क्वेश्चन भी यहीं से मैच करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं केवल केवल और केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है, केवल और केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फालतू का क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, ठीक है। तो मैंने 3 वीडियो में कंप्लीट करने का कोशिश किया है। ये हमारा फर्स्ट वीडियो है computer application software में, ठीक है। ऑब्जेक्टिव का 3 को ऑब्जेक्टिव का लाऊंगा और 3 को आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दूंगा, ठीक है। और एक भी रुपया नहीं, फ्री में। हम पढ़ाई का कोई पैसा नहीं लेते हैं यार, ठीक है, समझे दोस्तों। चलिए, जो लोग लेता है लेने दीजिए, शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन, और हाँ पेपर तो हिंदी में ही है, तो अगर आप लोग चाहें तो इसका इंग्लिश में भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। बाकी मैं जो question answer दूंगा वो आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में दूंगा, ठीक है। question answer वाला जो प्रीवियस ईयर दूंगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में दूंगा और उसमें मैक्सिमम इंग्लिश ही रहेगा, ठीक है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, कौन सा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है, ठीक है। तो देखिए प्रोसेस करता है कौन? प्रोसेसर करेगा प्रोसेस, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रोसेसर, ठीक है। और एक चीज़ आपको थोड़ा सा जानकारी दे दूं कि ये पेपर आपका कितने मार्क्स का होगा और किस टाइप से क्वेश्चन आएंगे। तो देखिए ये पेपर जो है आपके ऑब्जेक्टिव आएगा। देखिए यहाँ पे लिखा भी है OMR sheet, ठीक है। तो आपका 75 को क्वेश्चन आएगा, किससे? ऑब्जेक्टिव से, ठीक है। MCQ रहेंगे, 4 को ऑप्शन रहेगा, एक सही उत्तर को चुनना होगा। OMR sheet में आपको आंसर करना है, ब्लैक पेन से आपको आंसर शीट को भरना पड़ेगा OMR को, ठीक है। चलिए, और OMR का फुल फॉर्म क्या होता है? OMR sheet दीजिएगा। OMR का फुल फॉर्म मालूम है ना? ऑप्टिकल मार्क रीडर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा ATM। ATM से पैसा कौन कौन निकाले हैं? मैंने निकाला है, ठीक है, लेकिन मैंने 12th जब दे लिया उसके बाद निकाला हूँ। तो ATM का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन, ठीक है। और यह क्या है? तो दोस्तों बिना स्टाफ के नकदी देने वाला है, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ATM क्या है? बिना स्टाफ के नकदी देने वाला। नेक्स्ट है हमारा डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? डेटा को प्रोसेसिंग करने का अर्थ है कि कंप्यूटर कहाँ गया, सॉरी ये वाला, वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना, ठीक है, वाणिज्यिक उपयोग के लिए कंप्यूटर द्वारा जानकारी तैयार करना, ये पूरा होगा, ठीक है। तो वाणिज्यिक उपयोग मतलब कि कमर्शियल यूज, बिजनेस में किसी भी चीज़ का यूज करने के लिए जो हम जानकारी तैयार करते हैं, इंफॉर्मेशन तैयार करते हैं, उसी को डेटा प्रोसेसिंग कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। देखिए दो प्रकार के डिवाइस होते हैं, एक होता है इनपुट डिवाइस, एक आउटपुट डिवाइस, ठीक है। तो इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण कौन करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पेरिफेरल डिवाइस के द्वारा, ठीक है, पेरिफेरल डिवाइस। एक मिनट यार, इनपुट का आउटपुट में सॉरी CPU होगा, ठीक है। पेरिफेरल डिवाइस में तो दोनों आ जाएगा ना, तो यहाँ पे CPU option है तो हमारा CPU होगा, ठीक है। तो इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण कौन करता है? CPU। CPU का फुल फॉर्म क्या होता है? Central processing unit. Sorry मैंने सभी ऑप्शंस को ध्यान से नहीं देखा, ठीक है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहा जाता है CPU को, ठीक है। और CPU के तीन भाग होते हैं, ALU, control unit और मेमोरी। आगे जाके हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर क्या है, तो इसका आंसर सबको जानता होगा, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर में डेटा, हम लोग बोलते हैं ना यार मेरा सब डाटा ख़त्म हो गया, ठीक है। तो ये डेटा क्या है दोस्तों? चिन्ह और सूचनाओं को हम लोग डेटा बोलते हैं, ठीक है। चिन्ह और सूचना यानी कि जितने भी सिम्बॉल्स होते हैं और नंबर्स, उन सभी को हम लोग डेटा कहते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में डेटा का अर्थ दूसरा होता है। डेटा किसे कहते हैं? तो चिन्ह और सूचनाओं को। और ये जो डेटा होता है, ये डेटा तो आपका ये है इंटरनेट, क्या बोलते हैं इसको, मेगाबाइट, गीगाबाइट, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे यहाँ पे कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? तो देखिए जब डेटा को एक जगह इकट्ठा किया जाता है तो उसे ही सूचना कहा जाता है, यानी कि एकत्रित डेटा को क्या कहा जाता है? सूचना कहा जाता है, यानी कि इंफॉर्मेशन, ठीक है। Group of data is called information, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा EDP का फुल फॉर्म क्या होता है? तो EDP का फुल फॉर्म होता है E से इलेक्ट्रॉनिक, D से डेटा, P से प्रोसेसिंग। कहाँ पे electronic data processing? Electronic data processing, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन है ALU का फुल फॉर्म क्या होता है। इससे पहले जानिए आप ALU कहाँ से आया। तो ये रहा हमारा CPU। CPU को दबाया है, CPU को बटन दो दबाइएगा, लाल बत्ती जले, हरा बत्ती जलेगा, ठीक है, ग्रीन कलर। उसके बाद आपका CPU के बाद जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो आपका मॉनिटर में लाइन आता है, ठीक है। CPU का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इसके तीन भाग होते हैं। पहला है आपका CU control unit इसको बोलते हैं। दूसरा है ALU arithmetic logic unit, ALU का फुल फॉर्म होता है। और तीसरा होता है मेमोरी, ठीक है, क्या होता है? मेमोरी। ये CPU में तीन चीज़ें रहता है CPU के अंदर में, क्या क्या रहता है? एक CU रहता है कंट्रोल यूनिट, एक रहता है ALU, ठीक है, और तीसरा रहता है आपका मेमोरी यानी कि चिप, ठीक है। तो ये हो गया। और कंट्रोल यूनिट कंट्रोल करने का काम करता है। ALU यानी कि एरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, एरिथमेटिक मतलब गणित से संबंधित काम करता है, जोड़ घटा गुना भाग, और मेमोरी स्टोर करता है डाटा को, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है ALU का पूरा नाम क्या है? तो ALU का पूरा नाम है एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट कहाँ पे है? ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा CPU निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए CPU क्या है? ALU है, ALU option में नहीं है। CU है, CU option में नहीं है। मेमोरी ऑप्शन में है, हाँ ए है। चिप, चिप को ही तो मेमोरी बोलते हैं। तो CPU निम्नलिखित में से क्या है? चिप है, एक प्रकार का चिप है, ठीक है। चिप 4 GB का चिप, 6 GB का चिप, 8 GB का चिप। पहले छोटका मोबाइल में चिप डाल के सुनते थे, अब तो स्क्रीन टच आ गया, ठीक है, उसको कोई पूछता नहीं है। नहीं तो पहले कीपैड में 4 GB का चिप लगाते थे, 8 GB का सैंडिस्क का, और उससे गाना लोड करके फिल्म वगैरह डाल के देखते थे। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है, क्या कहलाता है कंप्यूटर का दिमाग? तो कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है CPU को कहते हैं, ठीक है, CPU। Next है हमारा VDU एवं कीबोर्ड के बीच संपर्क स्थापित करता है। अब VDU क्या है? तो विजुअल डिस्प्ले यूनिट इसको बोलते हैं, यानी कि डिस्प्ले, ठीक है। जो कंप्यूटर का डिस्प्ले है और कीबोर्ड जिससे हम लोग टाइप करते हैं, इसके बीच कनेक्शन कौन करता है, ठीक है, इसके बीच संपर्क कौन करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा CPU। CPU ही दोस्तों इनके बीच संपर्क स्थापित करता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है? अब बोलिए, बोलिएगा कंप्यूटर का नहीं, मानव मन का, ठीक है। एक मिनट में हम लोग सोच लिए अरे बेटा मंगल ग्रह, ठीक है, तो मनुष्य का मन का कोई टक्कर नहीं है, तुरंत देखेगा कुछ और सोचेगा कुछ और, ठीक है, सोचे ना, हाँ, आदमी को देखता है और कुछ और, मने मने कुछ और बोलता है। चलिए नेक्स्ट है हमारा मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है, कैसी होती है? तो हमारी जो स्मरण शक्ति है कंप्यूटर की तुलना में सामान्य होती है, ठीक है, जनरल होता है, सामान्य। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? तो कंप्यूटर में जो है ना आर्टिफिशियल रहता है, यानी कि कृत्रिम रूप से बनाया हुआ, ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा कृत्रिम। कंप्यूटर में किस प्रकार की बुद्धि पाई जाती है? कृत्रिम। अगला है हमारा कंप्यूटर की क्षमता होती है, ठीक है, तो कंप्यूटर की क्षमता एक लिमिट तक ही होती है, जैसे 8 GB है तो 8 GB तक जाएगा, ठीक है, तो 16 GB का है तो 16 GB तक जाएगा। तो ये क्या है, सीमित है, लिमिट है, ठीक है, एक लिमिट तक होता है। लेकिन मनुष्य के मन का कोई भी लिमिट नहीं है, अनलिमिटेड है। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर का नियंत्रक भाग क्या कहलाता है। अभी मैंने बताया कि कंप्यूटर का नियंत्रण कौन करता है, CU, control unit, और वह कहाँ पे पाया जाता है, तो CPU के अंदर में पाया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, CPU, ठीक है, CPU option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कॉम्पेयर है। कॉम्पेयर क्या है, कॉम्पेयर क्या है, तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ALU का अरिथमेटिक कार्य को कंपेयर कहते हैं। यानी कि जो ALU है हमारा CPU के अंदर में ALU पाया जाता है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, वो मैथमेटिकल काम करता है, उसे ही हम लोग कंपेयर कहते हैं, ठीक है। अगला है हमारा कंप्यूटर में जाने वाला डेटा क्या कहलाता है। देखिए जो भी कंप्यूटर के अंदर में जाएगा इनपुट, जो भी कंप्यूटर से बाहर आएगा आउटपुट, ठीक है। अंदर मतलब इनपुट, बाहर मतलब आउटपुट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 19 का इनपुट। कंप्यूटर में जाने वाला डेटा क्या कहलाता है, इनपुट, ठीक है। और प्रोसेस डेटा यानी कि प्रोसेस होकर बाहर आने वाला डेटा क्या कहलाता है, तो आउटपुट, ऑप्शन बी इसका, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन है कंप्यूटर के सभी भागों के बीच सामंजस्य कौन स्थापित करता है, ठीक है। तो सभी को कंट्रोल कौन करता है, सामंजस्य मतलब कंट्रोल, तो कंट्रोल यूनिट करता है, यानी कि जो CPU के अंदर में पाया जाता है, ठीक है। CPU के अंदर में कौन कौन पाया जाता है, और एक बार याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। CPU के अंदर में तीन चीज़ पाया जाता है, CU control unit, दूसरा ALU arithmetic logic unit, और तीसरा मेमोरी यानी कि चिप। ये तीन चीज़ CPU के अंदर में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर के भाग। कंप्यूटर के भाग जो जोड़, घटाव, गुणा तथा तुलनात्मक कार्य करता है, क्या बोलते हैं उसको, ALU बोलते हैं। कहाँ है ALU, arithmetic logic unit. गणित को अरिथमेटिक बोलते हैं, सिंपल सा, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है आउटपुट क्या है, तो आउटपुट किसे बोलेंगे, जो कंप्यूटर से जब डेटा बाहर आता है, आउट होता है, तो उसको आउटपुट बोलते हैं। वह जो प्रोसेसर यूजर के होते हैं, यूजर मतलब हम लोग, ठीक है, तो प्रोसेसर यानी कि कंप्यूटर हमको देता है, तो बाहर आएगा तब ना देगा, तो ऑप्शन ए इसका हो जाएगा प्रोसेसर यानी कि कंप्यूटर, यूजर मतलब हमको, वह जो कंप्यूटर हमको देता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आउटपुट, ऑप्शन ए, ठीक है। वह जो प्रोसेसर, अरे यार सॉरी, यहाँ पे ले लिखा है ना, वह जो प्रोसेसर यूजर से ले, तो अगर हमसे कंप्यूटर लेगा तो वह इनपुट हो जाएगा, तो ये नहीं होगा। यहाँ पे दे, देखिए थोड़ा सा अंतर है, वह जो प्रोसेसर यूजर को दे, ठीक है, जो कंप्यूटर हमें देता है वही आउटपुट है, जो हमसे लेगा वो इनपुट है, ठीक है। तो ले और दे का अंतर है। चलिए, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, और यहाँ पे आपको आंसर भी दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो हमारा अब चैप्टर 2 शुरू होता है। थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ यार। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज थोड़ा सा लेट हो गया, मतलब फिर भी टाइम पे ही पहुँचे हैं, मंदिर गए थे। तो आप लोग भी सप्ताह में कम से कम एक दिन, ठीक है, बॉयज़ हैं या गर्ल्स हैं, आप जो भी हैं, सप्ताह में एक दिन, ऐसा नहीं कि केवल लड़कियां ही मंदिर जाती हैं या केवल लड़के ही मंदिर जाते हैं, नहीं, सप्ताह में एक दिन कोई फिक्स कीजिए कि उस दिन हमें मंदिर जाना है। अगर आप इस्लाम धर्म से हैं तो आप अपना शुक्रवार को जाइए, ठीक है। और एक ही मिनट यार, बैटरी कम हो गया, ठीक है। जुम्मा को जाइए। अगर आप सिख धर्म से हैं तो गुरु ग्रंथ साहिब हुआ जो भी है आपका गुरुद्वारा जाया कीजिए, ठीक है। अगर आप क्रिश्चियनिटी हैं तो आप जाया कीजिए चर्च वगैरह। सप्ताह में एक दिन ना प्लीज़ अपने गॉड को <laughs> मानिए यार, ठीक है। मैं ऐसा नहीं कि आपको बहुत सारा धन मिल जाएगा, नहीं, आपके मन को शांति मिलेगा, ठीक है। एक अजीब सा आपको क्या बोलते हैं, इंटरनल पावर मिलता है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। और ऐसा नहीं कि मैं पढ़ लिख लिया हूँ तो भूल जाऊँगा, नहीं यार, मैं आपसे ज़्यादा पढ़ा हूँ, ठीक है। MPA किया हूँ, मास्टर इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, और अभी PhD के प्रोसेस में हूँ। तो चलिए अपनी संस्कृतियों को मत भूलिएगा, बाकी आपकी मर्जी। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर का विकास। अब हम लोग जानेंगे डेवलपमेंट ऑफ कंप्यूटर के बारे में, ठीक है। लेसन 2 है हमारा। तो हमारा है सबसे पहले कंप्यूटर का जनक कौन है, कंप्यूटर को बनाया किसने, तो सब जानते हैं। कंप्यूटर के फादर कौन कहे जाते हैं, चार्ल्स बेबेज, ठीक है, चार्ल्स बेबेज कहे जाते हैं। और कंप्यूटर का फादर तो चार्ल्स बेबेज कहे जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो इसमें योगदान दिया, सबसे ज़्यादा चार्ल्स बेबेज ने खोज दिया, उसके बाद सबसे ज़्यादा इसको डेवलप करने में जो मेहनत किया है ना, उसका नाम है वॉन न्यूमैन। क्या नाम है, वॉन न्यूमैन। सबसे ज़्यादा मेहनत इन्होंने किया है, ठीक है। वॉन न्यूमैन मतलब नया आदमी। चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रथम गणना यंत्र का नाम क्या है। देखिए दोस्तों, अबेकस इसको बोलते हैं, अबेकस, ठीक है। और यह कहाँ पे विकसित हुआ था, चीन में, ठीक है। अबेकस जो है प्रथम गणना यंत्र है जो कि चीन में है। आपने देखा होगा कुछ इस टाइप से स्कूल में, देखिए इस टाइप से रहता है, ठीक है। अबेकस इस टाइप से रहता है और इस सब में गोटियाँ रहती हैं, एक गो गोटी, फिर इसमें दो गो गोटी, फिर इसमें तीन गो गोटी, ठीक है, फिर इसमें चार गो गोटी, आपने स्कूल में देखा होगा। फिर यहाँ पे तीन गो गोटी, यहाँ पे दो गो, ठीक है। तो इसको गणना यंत्र बोलते हैं अबेकस, ठीक है। तो प्रथम गणना यंत्र था अबेकस, ठीक है। और यह कहाँ पे निर्माण हुआ था, चाइना में। सब कोई जानते हैं चाइना के मालवा, ठीक है। चला तो चांद तक, नहीं तो शाम तक। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा, पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था। तो देखिए पैकमैन एक कंप्यूटर का नाम दिया गया और यह हम लोग स्पेशली गेम खेलने के लिए बनाया गया था, ठीक है। तो इसका हो जाएगा खेल। नेक्स्ट है हमारा, किसने प्रथम मैकेनिक कैलकुलेटर का निर्माण किया। तो प्रथम मैकेनिक कैलकुलेटर का जो निर्माण किया था कौन थे, देखिए कैलकुलेटर बोला गया है, कैलकुलेटर का निर्माण किसने किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ब्लेज पास्कल, ठीक है। प्रथम मैकेनिक कैलकुलेटर का निर्माण किसने किया था? ब्लेज पास्कल ने, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा है अगला क्वेश्चन, वह कंप्यूटर जिसका निर्माण प्रथम पीढ़ी से पहले हुआ था, ठीक है। तो प्रथम पीढ़ी से पहले किस कंप्यूटर का निर्माण हुआ था? यांत्रिक कंप्यूटर, विद्युत कंप्यूटर या फिर इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर या इनमें से सभी, ठीक है। तो प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर का जो निर्माण हुआ ये वाला, ठीक है, इलेक्ट्रो विद्युत यांत्रिक, ठीक है। इसमें थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन लग रहा है, एक बार आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए 4 नंबर में विद्युत यांत्रिक होगा या इलेक्ट्रिकल होगा, ठीक है, एक बार देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट में देख भी लेंगे हम लोग भी। तो नेक्स्ट है हमारा एनालॉग कंप्यूटर है। एनालॉग कंप्यूटर किसे कहते हैं, इसको नोट कीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो एनालॉग कंप्यूटर किसे कहते हैं? देखिए एनालॉग कंप्यूटर वह होता है जो कि एक अंकगणितीय को उच्च स्तरीय भाषा है, ठीक है। यह एक अंकगणितीय उच्च स्तरीय भाषा है, that means कि यह एक हाई लेवल का जो है मैथमेटिकल लैंग्वेज है, ठीक है। कंप्यूटर एनालॉग कंप्यूटर कहलाता है, जिसमें हाई लेवल का मैथमेटिकल लैंग्वेज यूज किया जाता है, ठीक है। और कंप्यूटर लैंग्वेज बहुत सारा है, जैसे आपने नाम सुना होगा जावा, ठीक है, जावा का नाम सुने, उसके बाद हो गया पाइथन हो गया, C++ हो गया, फोरट्रेन हो गया, ये सभी कंप्यूटर लैंग्वेज है, ठीक है। अगला है हमारा कंप्यूटर का बुनियादी संरचना यानी कि बेसिक आर्किटेक्चर का विकास किसने किया, ठीक है। तो कंप्यूटर की जो बुनियादी संरचना है चार्ल्स बेबेज ने बनाया, ठीक है, यानी कि फादर ऑफ कंप्यूटर। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा और सबसे तेज तथा सबसे महंगा कंप्यूटर है? तो सब कोई जानता है, जब भी आए सबसे बड़ा, यानी कि कितना बड़ा, एगो रूम भर जाएगा एगो कंप्यूटर से, इसको बोलते हैं सुपर कंप्यूटर, ठीक है। आपने नाम सुना होगा सुपर कंप्यूटर परम 10,000, परम 8,000, ठीक है, फ्रंटियर नाम सुने होंगे आपने, फुगाकू, ये सभी सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। तो सुपर कंप्यूटर सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महंगा है। कितना महंगा अनुमान लगाइए तो जी, 50 करोड़, 100 करोड़, 200 करोड़, 250 करोड़, ये सब होता है दाम सुपर कंप्यूटर का, करोड़ों में बात होता है। नेक्स्ट है हमारा सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है? तो देखिए जनरली जो हम लोग यूज करते हैं डिजिटल कंप्यूटर का यूज करते हैं, ठीक है। जनरली हम लोग किस कंप्यूटर का यूज करते हैं? डिजिटल कंप्यूटर का यूज करते हैं। घर में जो हम लोग कंप्यूटर यूज कर रहे हैं वो डिजिटल कंप्यूटर है। नेक्स्ट है हमारा CRAY, क्रे, इसको क्रे पढ़ेंगे। क्रे क्या है? तो क्रे जो है एक सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। और इसके ही नाम से क्रे कंपनी के नाम है क्रे रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ठीक है। तो सैमुअल क्रे नाम का एक व्यक्ति था जिसने सुपर कंप्यूटर की खोज की और इसी के नाम पे रखा गया है इसका नाम, ठीक है। तो क्रे जो है सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। इसकी खोज किसने किया है? सैमुअल क्रे, सैमुअल क्रे बोलते हैं या सैमुअल क्रे।
नेक्स्ट है हमारा पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर की प्रमुख विशेषता क्या है? तो देखिए दोस्तों, पांचवी पीढ़ी का जो कंप्यूटर है इसकी विशेषता है कि घर घर में उपयोग होना चाहिए भाई, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन है, ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने वाले प्रयोक्ताओं के सुविधाजनक होते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं? मतलब आप उसे उठा के कहीं पर भी ले जा सकते हैं। सुपर कंप्यूटर एक रूम उतना बड़ा होता है। मिनी कंप्यूटर CPU को उठा के कहाँ टांग के ले जाइएगा, ठीक है। तो इसको बोलेंगे लैपटॉप, ऑप्शन बी, सबका फेवरेट ना, सबको लैपटॉप पे लेता है। हम लिए पहले कंप्यूटर, ठीक है। क्या हुआ कि लाइन कट जाता था तो फिर काम करते हैं और आधा दूर में बंद हो गया, तो फिर सोचे यार लैपटॉप लो, तो फिर लैपटॉप लिए एक। बहुत मुश्किल हुआ यार, EMI पे लिए हैं भाई। नेक्स्ट है हमारा मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटरों से शुरू हुआ? तो देखिए दोस्तों, एक साथ में कई काम करना, मल्टी प्रोग्रामिंग नहीं बोलते यार, मल्टी टैलेंटेड आदमी है भाई, मतलब उसके अंदर बहुत सारा टैलेंट है, ठीक है। मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि वह व्यक्ति बहुत सारा काम करेगा, बहुत सारा टास्क है, तो मल्टी प्रोग्राम यानी कि एक साथ बहुत सारे प्रोग्रामों पर कार्य करेगा, ठीक है। तो ऐसा कब से शुरू हुआ, किस पीढ़ी से? तो दोस्तों तीसरी पीढ़ी से शुरू हुआ मल्टी प्रोग्रामिंग, ठीक है। कौन सा पीढ़ी? तीसरी पीढ़ी। नेक्स्ट है हमारा विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना, ठीक है। तो विश्व का सबसे पहला जो सुपर कंप्यूटर बना है कि सैमुअल क्रे ने बनाया था, ठीक है। CDC 6600 शायद नाम था, मतलब उतना भी याद नहीं है मुझे, हाँ CDC 66 से ही होगा। तो वह जो बना था 1989 को बनाया था, ठीक है। कब बना था? 1989 को, 1979 को। नेक्स्ट है हमारा व्यक्तिगत तौर पर किस कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है? तो हम लोग जनरली पर्सनल कंप्यूटर यूज करते हैं, ठीक है। कौन सा? घर में जो कंप्यूटर होता है, लैपटॉप, साइबर कैफे वगैरह में, तो उसको बोलते हैं हम लोग माइक्रो कंप्यूटर, ठीक है, माइक्रो कंप्यूटर, ठीक है, माइक्रो कंप्यूटर। और कहीं कहीं पे आपको डिजिटल कंप्यूटर दिखेगा तो डिजिटल लिखिएगा, माइक्रो रहेगा तो माइक्रो मारिएगा, कंफ्यूजन मत होइएगा। डिजिटल लिखा रहेगा तो एक ही आएगा, या तो डिजिटल आएगा या फिर माइक्रो आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? इसका आंसर सबको जानते हैं, चार्ल्स बेबेज, ठीक है। और कंप्यूटर का जनक बोलिए चाहे पिता बोलिए, और माता कौन है? <laughs> चलिए पिता माता वही हुआ, खोज करता ही सब। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या है? तो भारत में जो प्रथम कंप्यूटर बना इसका नाम था क्या? सिद्धार्थ, ठीक है। गौतम बुद्ध के नाम पे रखा गया था सिद्धार्थ। तो फिर बोलिएगा आर्यभट्ट क्या है? आर्यभट्ट प्रथम सैटेलाइट था यार, ठीक है, उपग्रह था, उपग्रह आर्यभट्ट, ठीक है। तो सिद्धार्थ प्रथम। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? तो मैंने अभी बताया परम 10,000, ठीक है, परम 8000, ये सीरीज निकला था बहुत सारा, सुपर कंप्यूटर का सीरीज था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? Super computer. और भारत में सबसे ज़्यादा जो कंप्यूटर बनाने का इंस्टीट्यूट है उसको बोलते हैं CDAC, ठीक है। ये संस्था है, बहुत बड़ी कंपनी है CDAC। इसका फुल फॉर्म है central for Centre for developing of advance computing, centre for developing in advance computing, ठीक है, इस तरह से कुछ इसका फुल फॉर्म है, centre for developing in advance computing. इसका मुख्यालय पुणे में स्थित है। पुणे कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र मुंबई। चलिए नेक्स्ट है हमारा, पूर्व में फोर्ट्रॉन के साथ कार्य करने वाले कंप्यूटर किस युग के कंप्यूटर थे? तो देखिए फोर्ट्रॉन के साथ काम किया जाता था और वे जो कंप्यूटर थे वे दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे फोर्ट्रॉन क्या है? ये फोर्ट्रॉन के साथ क्या है? फोर्ट्रॉन के साथ काम किया तो फोर्ट्रॉन क्या कोई आदमी है? नहीं, फोर्ट्रॉन भाषा है, ठीक है। मैंने अभी बताया फोर्ट्रॉन, जावा हो गया, C++ हो गया, बेसिक हो गया, कोबल हो गया, ये सभी भाषा है। तो फोर्ट्रॉन भाषा के साथ काम करने वाला कंप्यूटर किस युग का कंप्यूटर है? दूसरे पीढ़ी का। नेक्स्ट है हमारा माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर मतलब चिप, ठीक है। तो माइक्रो प्रोसेसर जो आया, देखिए सबसे पहले जब कंप्यूटर बना तो सबसे पहले कंप्यूटर में पीढ़ी बांटा गया है, ठीक है। प्रथम पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया, वैक्यूम ट्यूब का, ठीक है। दूसरी पीढ़ी में यूज किया गया क्या बोलते हैं उसको, ट्रांजिस्टर का, ठीक है, ट्रांजिस्टर का यूज किया गया। तीसरी पीढ़ी में यूज किया गया चिप का, चिप, आईसी चिप, जो चिप बना है ना, आईसी, सिलिकॉन का चिप, आईसी चिप का प्रयोग किया गया तीसरी पीढ़ी में। चौथी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर का यूज किया गया, ठीक है। किसका यूज किया गया? माइक्रो प्रोसेसर का चौथी पीढ़ी में। और पांचवी पीढ़ी में अभी जो है पांचवी पीढ़ी है AI, artificial intelligence, नाम सुने हैं ना AI का, तो अभी पांचवी पीढ़ी है, ठीक है। चौथी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर का यूज किया गया है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे टेली प्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ? अब बोलिएगा यार आदमी तो पांचवी पीढ़ी तक पहुंच गया, हम तो अभी कंप्यूटर छुए तक नहीं है। आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कंप्यूटर को ऑन करना नहीं जानते होंगे ना। कोई बात नहीं यार, सीख जाइएगा। अगर आप नहीं जानते तो प्लीज़, उम्मीद करता हूँ कि सब कोई क्या ही होगा, और नहीं किए हैं तो जान लीजिए ADCA का कोर्स कर लीजिए, ठीक है। 6 महीना में आप कंप्यूटर के बारे में बहुत कुछ सीख जाइएगा, MS Office, Word, PowerPoint, ये सब, एक्सेल, एक्सिस, ठीक है, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर, बहुत कुछ सीख जाइएगा। ADCA का कोर्स कर लीजिए। मैं शुरू से ही बोल रहा हूँ जब से आप लोग ग्रेजुएशन कर रहे हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, टेली प्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ, ठीक है। तो टेली प्रोसेसिंग और टाइम शेयरिंग का जो प्रयोग है यह तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हो गया। आप बोलिएगा यार ये स्टार स्टार क्यों किए हैं? देखिए स्टार स्टार मैंने इसलिए किया था जब मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ, मतलब अभी भी कर ही रहा हूँ, ठीक है। तो जब मेरा सीजीएल का एग्ज़ाम था उस टाइम पे मैं जो याद नहीं रहता था उसको स्टार बना देता था, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, गणना संयंत्र एबाकस का आविष्कार किस देश में हुआ? तो गणना संयंत्र जो एबाकस है, शुरू में ही मैंने बताया था किस देश में हुआ था वो वाला, ठीक है। इस तरह जो नहीं बताया था किस देश में हुआ था ये वाला, चाइना में, ठीक है। तो ये हो जाएगा चाइना, चीन, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हमारा प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में क्या दोष था? तो देखिए प्रथम पीढ़ी में जो कंप्यूटर बना ना उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में गर्म हो जाता था, ठीक है, और बहुत बड़ा आकार था। तो राइट आंसर क्या है कि प्रथम पीढ़ी के क्या दोष था? बड़ा आकार और उष्मा की उत्पत्ति, मतलब बहुत ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाता था, ठीक है। तो ऑप्शन सी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी और सी दोनों, ठीक है। अगला है तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर का मुख्य घटक क्या है? जो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर है इसमें मुख्य रूप से क्या पाया गया? तो पहला पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब, दूसरा में ट्रांजिस्टर और तीसरा में इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी चिप। तो हो जाएगा ऑप्शन सी इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन है super chip dash super chip का उपयोग मिनी कंप्यूटर बन जाता है। सुपर मिनी कंप्यूटर मतलब कोई सुपर मिनी कंप्यूटर है, मिनी कंप्यूटर है, उसको हमको सुपर मिनी कंप्यूटर बनाना है, ठीक है। कोई मिनी कंप्यूटर है, ठीक है, मिनी कंप्यूटर है तो उसको हमको सुपर मिनी कंप्यूटर बनाने के लिए 8586 या 8386 कितना सुपर चिप का प्रयोग करेंगे? तो देखिए अगर कोई कंप्यूटर है उसको हमको सुपर कंप्यूटर बनाना है तो हम लोग 8386 सुपर चिप का प्रयोग करेंगे तो mini computer super mini computer बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा माइक्रो कंप्यूटर की क्षमता प्रति सेकेंड होती है। कितनी होती है माइक्रो कंप्यूटर की क्षमता? तो माइक्रो कंप्यूटर की जो क्षमता होती है वह होती है 1 लाख गणनाएँ प्रति सेकेंड, ठीक है। एक सेकेंड में 1 लाख काउंटिंग करेगा। अरे यार कौन गिरा है भाई साहब, एक मिनट देख के आता हूँ यार। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये क्लास चलेगा लगभग थोड़ा सा लंबा है, उसके बाद सभी क्लास छोटे रहेंगे, क्लास 2 और क्लास 3 भी छोटा रहेगा, ठीक है। माइक्रो कंप्यूटर की क्षमता प्रति सेकंड कितनी होती है? जो हमारा माइक्रो कंप्यूटर होता है जो हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, इसकी क्षमता होती है कितना? तो 5 लाख गणनाएँ प्रति सेकेंड, ठीक है। कितना होता है? सॉरी यार, सुपर मिनी कंप्यूटर का 5 लाख होता है, इसका 1 लाख होता है, ठीक है, 1 लाख गणनाएँ प्रति सेकेंड, ठीक है। माइक्रो कंप्यूटर की गणना कितनी होती है? 1 लाख गणनाएँ प्रति सेकेंड, और जो सुपर मिनी कंप्यूटर होता है वह 5 लाख गणना प्रति सेकेंड। नेक्स्ट है हमारा एनालिटिकल इंजन का निर्माण किसने किया? तो देखिए जिसने कंप्यूटर का निर्माण किया है वही एनालिटिकल का इंजन का भी निर्माण किया है, यानी कि चार्ल्स बेबेज इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सी एक कंप्यूटर की मुख्य विशेषता होती है? तो देखिए कंप्यूटर की सबसे मेन विशेषता है गति, यानी कि स्पीड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक है। प्रथम पीढ़ी का जो कंप्यूटर है इसमें मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक क्या है? देखिए प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब पाया गया था। वैक्यूम ट्यूब कहाँ पे लिखा है?
तो ये है वैक्यूम ट्यूब, हिंदी में बोलेंगे निर्वात ट्यूब, ठीक है। वैक्यूम मतलब होता है निर्वात, ट्यूब तो सबको जानते हैं ट्यूब, ठीक है, या फिर बॉल बोलेंगे। और दूसरी पीढ़ी में क्या था? तो पहली पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब, दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर, तीसरी पीढ़ी में आईसी चिप और चौथी पीढ़ी में आपका आ गया माइक्रो प्रोसेसर, पांचवी में एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। अब बोलिएगा यार इतना हम लोग याद कर पाएंगे आप जो बता रहे हैं? <laughs> जितना याद होगा सुनते जाइए बस, ठीक है। देखिए जो अच्छा चीज़ होता है ना उसको आसानी से नहीं मिल सकता। जैसे नीम, सबको जानता है कि नीम भाई अच्छा होता है, लेकिन खाने के जब बात आता है ना <laughs> तो आदमी नहीं खाता है, ठीक है। तो अच्छा चीज़ ना आसानी से नहीं मिलेगा। उसी तरह अगर अच्छी लड़की चाहिए तो आसानी से नहीं मिलेगा, अच्छा लड़का भी चाहिए तो आसानी से नहीं मिलेगा, अच्छा चीज़ कुछ भी आसानी से नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अंकीय कंप्यूटर डैश गणनाएं प्रति सेकंड कर सकता है। जो अंकीय कंप्यूटर है करोड़ों गणना कर प्रति सेकंड कर सकता है। कितना? अंकीय कंप्यूटर यानी कि जो न्यूमेरिकल कंप्यूटर होता है यह करोड़ों गणना प्रति सेकंड कर सकता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा 30 नंबर, सुपर मिनी कंप्यूटर में कितनी संक्रियाएं प्रति सेकंड होती है? तो अभी मैंने गलती से क्या बताया था, 5 लाख, बस यही है 5 लाख। सुपर मिनी जो कंप्यूटर होता है 5 लाख गणना प्रति सेकंड कर सकता है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे, सर्वप्रथम पंच कार्ड का निर्माण किसने किया, सॉरी प्रयोग किया ना। तो सबसे पहले जो पंच कार्ड बनाया इसका निर्माण जोसेफ मैरी ने किया था। जोसेफ मैरी एक प्रोफेसर थी, ठीक है, यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी का नाम याद नहीं आ रहा है, फॉरेन का कैलिफोर्निया या कोई यूनिवर्सिटी था यार। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? सबको जानते हैं, कौन हो जाएगा? चार्ल्स बेबेज, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हमारा, कंप्यूटर के विकास में सबसे ज़्यादा योगदान किस व्यक्ति का है? तो देखिए मैंने बताया था शुरू में ही, वॉन न्यूमैन का, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, वॉन न्यूमैन। अगला है, सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई? तो सबसे पहले जो आधुनिक कंप्यूटर बना वह कब बना? देखिए आधुनिक कंप्यूटर सबसे पहले बना था 1946 में, ठीक है, 1946 में सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर बना। और 1960 में कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति आ गई, ग्रेट रेवोल्यूशन। नेक्स्ट है हमारा, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया? तो दोस्तों आईसी चिप का जो विकास है सबसे पहले किसने किया था? JS Kilby. कहाँ गया जी? JS Kilby, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा, JS Kilby ने, ठीक है। Then हमारा आईसी जो चिप होता है इस पर किसकी परत होती है? दोस्तों जो आईसी चिप होता है हमारा, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप इसको बोलते हैं, इस पर सिलिकॉन लगा रहता है। जो देखें चिप में सोना टाइप से कुछ रहता है ना, सोना टाइप से, सोना कलर का, वो होता है आईसी, ठीक है, आईसी हम लोग बोलते हैं ना। नेक्स्ट है हमारा, सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर है, तो कौन है शक्तिशाली? सुपर कंप्यूटर, सबसे महंगा, सबसे बड़ा, सबसे तेज, सबसे शक्तिशाली। नेक्स्ट है हमारा, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो देखिए जो भी कंप्यूटर है गति या गणना, ठीक है, गति पे काम करेगा या फिर गणना पे काम करेगा, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है हमारा, आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो आधुनिक जो हमारा डिजिटल कंप्यूटर है इसमें दोस्तों बाइनरी यूज करते हैं, बाइनरी नंबर सिस्टम, यानी कि हिंदी में बोलेंगे तो द्विधारी नंबर सिस्टम, ठीक है, द्विधारी अंक पद्धति, द्विधारी नंबर सिस्टम का प्रयोग करते हैं। इसमें केवल और केवल 0 और 1 नंबर का यूज किया जाता है, 0 और 1 नंबर का यूज किया जाता है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा सिखा भी दूंगा कि जैसे मैंने लिखा 255, तो कंप्यूटर में बाइनरी डिजिट में इसको चेंज कीजिए, ठीक है, चाहे 25 सिंपल, उतना बड़ा नहीं डाटा लिखते हैं। जैसे हम लिखें यहाँ पे 21, इसको जो है हम बोलेंगे कि नहीं, इसको हमको 0 और 1 के फॉर्म में लिख के दिखाइए, यानी कि बाइनरी नंबर में। तो ये जो हो गया ना दाशमिक पद्धति हो गया, यानी कि दशमलव पद्धति। दशमलव पद्धति में 0 से लेकर के 9 तक के अंकों का, यानी कि 1 2 3 4, ये पूरा 9 तक 10 गो संख्या होता है, 0 से 9 तक 10 गो संख्या होता है ना, तो इसको बोलते हैं दशमलव पद्धति, ठीक है। इसका यूज नहीं करता है कंप्यूटर। कंप्यूटर केवल 0 और 1 का प्रयोग करते हैं। इसमें 2 को संख्या है, इसको बोलते हैं इसको द्विधारी पद्धति, केवल 2 संख्या 0 और 1, ठीक है। तो अगर हम 21 को बोलेंगे कि द्विधारी पद्धति में इसको लिख के दिखाइए बाइनरी नंबर सिस्टम में, तो सबसे पहले 21 को लिखेंगे, ठीक, और इसका एलसीएम निकालेंगे, 2 कितना आ जाएगा यहाँ पे, तो ये तो भाग नहीं लग रहा है, क्या कीजिएगा, तो इधर आप 1 लिख दीजिएगा, ठीक है, कहाँ पे, इधर आप 1 लिख दीजिए इधर, ठीक है, और यहाँ पे कितना हो गया 20, अब आ जाएगा हमारा 10, ठीक है, फिर 2 से दीजिए तो आ जाएगा हमारा 5, यहाँ पे 5 आएगा, यहाँ पे 0, ठीक है, जितना इधर बचेगा शेष इधर इसको लिखते जाइएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे हमारा कितना आ गया 5, फिर 2, 2 से 5 जाएगा नहीं जाएगा, तो 1 यहाँ पे हम रख देंगे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरा 4, यहाँ पे फिर 2, ठीक है। इसी तरह से मैं आपको सिखा दूंगा, यहाँ पे फिर 2 आएगा, फिर यहाँ पे 2 0 0, तो ये जो हमारा बाइनरी नंबर सिस्टम है ना, 0 और 1 के फॉर्म में केवल इधर आ रहा है ना, 0 और 1 के फॉर्म में, तो यही हो जाएगा 1 1 0 0 1 1 1 0 1, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा बाइनरी नंबर में 21 का, ठीक है। मैं आपको सिखाऊंगा, हाँ लास्ट वीडियो में सिखाऊंगा, ठीक है, अभी पहले पढ़ लीजिए। नेक्स्ट है हमारा, भारत में विकसित परम कंप्यूटर का विकास किसने किया था? देखिए परम कंप्यूटर का विकास किसने किया था, मैंने शुरू में भी बताया था, क्या नाम है, सीडेक, ठीक है। परम कंप्यूटर का विकास किसने किया था, सीडेक ने।
नेक्स्ट है हमारा, और सीडेक का मुख्यालय कहाँ पे है? पुणे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एकीकृत परिपथ आईसी के आविष्कार में किस पीढ़ी का जन्म हुआ? तो आईसी जो चिप है किस पीढ़ी में जन्म हुआ? अभी आप लोग आंसर बताइएगा खुद, कैसे बताइएगा? शुरू में वैक्यूम ट्यूब आया, वैक्यूम ट्यूब, ठीक है, बीटी। दूसरा ट्रांजिस्टर आया, ठीक है, दूसरी पीढ़ी में। तीसरी पीढ़ी में आईसी चिप आया, आईसी चिप तीसरी पीढ़ी में। चौथे में आया माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, और पांचवें में आया एआई। बोलिए किस पीढ़ी में है? तो ये माइक्रो प्रोसेसर है चौथी पीढ़ी में, ठीक है। थर्ड में आईसी चिप, सेकेंड में ट्रांजिस्टर बीटी। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है? एकीकृत परिपथ यानी कि आईसी का आविष्कार किस पीढ़ी में हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा तीसरी पीढ़ी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा चतुर्थ पीढ़ी का मुख्य अवयव क्या है? तो देखिए चतुर्थ पीढ़ी में क्या आया? माइक्रो प्रोसेसर बोले भाई, माइक्रो प्रोसेसर तो यहाँ पे लिखा नहीं है। तो देखिए माइक्रो प्रोसेसर का दूसरा नाम है, जो चौथी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर आया ना, तो इसका दूसरा नाम है very large scale integration, VLSI इसको शॉर्ट में बोलते हैं, ठीक है, इसी का दूसरा नाम है। अब देखिए यहाँ पे कहाँ पे लिखा है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, तो ये है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, इसको हिंदी में बोलते हैं बृहद एकीकृत परिपथ, ठीक है। अब बोलेगा यार क्या क्या हिंदी नाम है, क्या इंग्लिश नाम है। देखिए 75 क्वेश्चन आएगा भाई, और अभी आप लोग ज़्यादा क्वेश्चन नहीं किए हैं। कितना क्वेश्चन किया है? मुश्किल से आपने 60 क्वेश्चन किया है ना। चलिए 100 क्वेश्चन इसमें हम करा देंगे। नेक्स्ट है एक छोटे सिलिकॉन विप पर ट्रांजिस्टर और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहते हैं? तो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, तो इसको बोलते हैं। देखिए यहाँ पर भी सर्किट से आपको मिल जाएगा। पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहते हैं? तो इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। सर्किट सर्किट मैच कर दीजिए, ऑप्शन से इसका राइट आंसर हो जाएगा इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। तो देखिए और एक हमें किस क्वेश्चन पे डाउट था, चलिए उसको देखिए लेते हैं यार। तो हमारा क्वेश्चन क्या था, ये वाला है ना, वह कंप्यूटर जिसका निर्माण प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर से पहले हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर, विद्युत कंप्यूटर ना, 4 का सी, 4 का सी था ना इसमें, एक मिनट देख लेते हैं। हाँ, विद्युत computer, electronic computer, mechanic electronic मैंने शुरू में बोल दिया था, ठीक है, कन्फ्यूजन था। अब देख लेते हैं, तो इनपुट आउटपुट डिवाइस है। अब हमारे पास ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, कितने क्वेश्चन है पहले मैं दिखा देता हूँ। तो हमारे पास ये 29 क्वेश्चन है, एंड then हमारे पास ये बस लास्ट क्वेश्चन यहीं तक, ठीक है, 22 क्वेश्चन, यानी कि 30 20 50 क्वेश्चन अभी भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पढ़ते जाते हैं।
तो हमारा क्वेश्चन है इनपुट तथा आउटपुट डिवाइस। देखिए दो प्रकार के डिवाइस होते हैं, जो कंप्यूटर के अंदर डाटा को पहुंचाता है उसको बोलते हैं इनपुट, और जो कंप्यूटर से बाहर हमें डाटा को लाता है, ठीक है, डेटा को हार्डवेयर फॉर्म में बदल देता है, हार्ड फॉर्म में, उसको बोलते हैं आउटपुट डिवाइस। सिंपल सा है कि कंप्यूटर के अंदर जाना इनपुट, कंप्यूटर से बाहर आना आउटपुट, ये याद रखिए, ठीक है। तो है कि दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस कौन से हैं? तो देखिए दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस हैं आपका। आउटपुट कीबोर्ड तो अंदर जाता है भाई, तो ये तो होगा नहीं। मॉनिटर हाँ बाहर देखते हैं, प्रिंटर भी बाहर करता है कंप्यूटर से, तो ऑप्शन है इसका हो जाएगा मॉनिटर और प्रिंटर, ठीक है। अगला हमारा ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज में एक्सेस करने के लिए यूज की जाने वाले माउस की टेक्निक को क्या बोलते हैं? तो देखिए हम लोग जो माउस का टेक्निक यूज करते हैं उसको बोलते हैं ड्रैगिंग, ठीक है। क्या बोला जाता है? एक मिनट, सॉरी, ड्रैगिंग तो इधर उधर करना होता है यार। ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करने के लिए, तो देखिए कंप्यूटर में अगर आपको एक्सेस करना है यानी कि ओके पे क्लिक करना है तो किसका यूज करेंगे? तो माउस में ना देखिएगा, ये जो हमारा माउस है इसमें तीन गो बटन होता है, ठीक है। ये जो हमारा माउस है इसमें हमारा तीन गो बटन होता है। जैसे ये माउस है तो यहाँ पे एक रहेगा आपका स्क्रॉल व्हील, एक रहेगा राइट क्लिक, एक लेफ्ट क्लिक, ठीक है। ये हमारा माउस है मान लीजिए, तो इस तरह होता है, ठीक है। तो हम लोग जब राइट क्लिक करेंगे, ठीक है, इस साइड क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे तो हमारा क्या होगा, राइट क्लिक करेंगे तो हम ओके पे क्लिक करेंगे। अगर हम लेफ्ट दबाएंगे तो हमारा जो है एक मेन्यू खुल जाएगा, वहाँ पे बहुत सारा रहेगा ऑप्शन, उसमें जनरली रिफ्रेश मारने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो क्या पूछ रहा है कि ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करने के लिए यानी कि सिंपल ओके दबाने के लिए किस बटन का यूज करते हैं? तो देखिए माउस का राइट क्लिक का यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा डॉट मैट्रिक्स एक प्रकार का क्या है? तो देखिए दोस्तों डॉट मैट्रिक्स एक प्रकार का प्रिंटर है, ठीक है। Dot matrix printer dot dot मार के प्रिंट करता है। नहीं देखे हैं मशीन सब में चिर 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 चिर, जैसे ट्रेन टिकट करते हैं तो कैसा करता है, वो डॉट मैट्रिक्स है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे टैब कुंजी का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो टैब हम लोग दबाते हैं ना, किस लिए? टैब का यूज किया जाता है पैराग्राफ नीचे लाने के लिए, ठीक है। तो पैराग्राफ इंटेड करने के लिए ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे टेक्स्ट की पंक्ति के आरंभ में जाने के लिए किस कुंजी को दबाते हैं? तो देखिए हमको किसी भी टेक्स्ट यानी कि टेक्स्ट मतलब जो भी लिखा है कंप्यूटर पे उसी को टेक्स्ट बोलेंगे, ठीक है। तो अगर हमको जाना है कहाँ पे, आरंभ में, तो हम लोग दबाएंगे होम की, ठीक है। होम की दबाइए, चले जाइएगा। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे 6 नंबर, डैश और डैश सर्वाधिक सामान्य इनपुट डिवाइस है। देखिए जो कंप्यूटर के अंदर डाटा को पहुंचाता है, तो देखिए कीबोर्ड से हम लोग डाटा को अंदर पहुंचाते हैं और माउस से भी पहुंचाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका हो जाएगा कीबोर्ड और माउस। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे, और मैंने लिस्ट भी दे दिया था इनपुट और आउटपुट डिवाइस के शुरू का वीडियो में, इससे पहले भी एक वीडियो डाला था उसमें आपको इनपुट और आउटपुट डिवाइस का पूरा लिस्ट दे दिया था, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि कंप्यूटर की समस्त सूचनाएं या आउटपुट देखने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो देखिए हम लोग मॉनिटर का यूज करते हैं। मॉनिटर जो कंप्यूटर का बहुत बड़ा होता है ना, मतलब दिखाता है टीवी जैसा, उसी को मॉनिटर बोलते हैं, ठीक है। वहीं पे सब कुछ डिवाइस देखने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। अगला है हमारा कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी है? तो मैंने पहले ही बता दिया था कि फंक्शन की कितने होते हैं, 12, और पहले वाले वीडियो में मैंने दिखाया भी था 12, F1, F2, F3 करके टोटल F12 तक होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट किया जाता है? तो देखिए प्रिंटर बहुत सारा होता है, ठीक है। आप लोग जो जनरल यूज करते हैं वो पेज प्रिंटर है। हम लोग जाते हैं ना दुकान में, छाप देते हैं, रख दिए, तुरंत पेज पर प्रिंट हो गया, तो वो पेज प्रिंटर है, ठीक है। तो एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट करेगा, इसको हम लोग बोलते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ठीक है। क्या बोलेंगे? Dot matrix printer. जैसे ट्रेन का टिकट खुट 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 वो चिर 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 करके वहाँ पे मारता है, ठीक है। और जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है ना, बहुत हैवी प्रिंटर है, जल्दी प्रिंट जाएगा नहीं उसका। और जो पेज प्रिंटर है, देखिएगा थोड़ा सा अगर पानी पड़ गया ना, तो जो भी आप जेरोक्स करवाएँ वो पूरा एकदम दूसरा टाइप से कलर सब हट जाता है ना। लेकिन रेलवे टिकट को आप भिजा दीजिए, कुछ नहीं होगा, इसलिए डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर बहुत अच्छा प्रिंटर है। नेक्स्ट है हमारा ऑपरेटर के द्वारा किए गए कार्यों कंप्यूटर के किस भाग में दिखाई देते हैं? तो हम लोग कहाँ से देखते हैं? मॉनिटर से देखते हैं, ठीक है। तो मॉनिटर का दूसरा नाम है वीडियो। मॉनिटर जो होता है जिससे हम लोग देखते हैं कंप्यूटर का स्क्रीन, उसको बोलते हैं VDU। Video मतलब वीडियो नहीं यार, विजुअल डिस्प्ले यूनिट, ठीक है। Visual display unit, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन है, डगलस सी एंजलवर्ट ने स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में माउस का आविष्कार कब किया? तो देखिए यहाँ पे सभी ऑप्शन गलत हैं, राइट आंसर हो जाएगा 1964 में किया है, ठीक है। माउस का आविष्कार किसने किया? पहला चीज़ तो डगलस सी एंजलवर्ट ने। कब किया? 1964 में। कहाँ पे किया? तो ये स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी, ठीक है, इतने इस जगह पे। अगला है हमारा, और माउस को हिंदी में क्या बोलते हैं? माउस मतलब होता है चूहा, ठीक है। अगला है प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए प्रिंटर जो मेनली होते हैं वो आपके 3 प्रकार के होते हैं, ठीक है, 3 प्रकार के होते हैं। और कहीं कहीं पे आपको 2 प्रकार भी देखने को मिलेगा, तो आप सही मान के चलिए कि 3 प्रकार का प्रिंटर होता है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे सबसे ज़्यादा काम आने वाला कैरेक्टर प्रिंटर कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो हमारा काम आता है कैरेक्टर प्रिंटर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। जैसे LIC का जो आपने देखा होगा, LIC सहारा, सहारा तो डूब गया, गया पैसा। LIC का देखे होंगे रसीद, वो भी आपका जैसा ट्रेन का टिकट होता है उसी तरफ से छपा होता है, ठीक है। ये सभी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है और जितना भी ऑफिशियल काम होता है ना सभी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कंप्यूटर कीबोर्ड में कितने एरो के बटन होते हैं? तो देखिए कंप्यूटर का जो कीबोर्ड होगा उसमें एरो इस टाइप से बटन रहेगा, एगो इस तरह, एगो इस तरह, एगो इस तरह, एगो इस तरह, ठीक है। एगो ऊपर एगो नीचे, अप डाउन, इसको बोलते हैं लेफ्ट राइट, ठीक है। तो अप डाउन लेफ्ट राइट, ये चार गो एरो के बटन होते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर कीबोर्ड में एरो के बटन कितने होते हैं? चार गो। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क किसके द्वारा होता है? तो हम लोग जो कंप्यूटर चलाते हैं किसके द्वारा? हम तो कंप्यूटर के अंदर तो नहीं घुस जाते हैं, या तो हम कीबोर्ड को छूते हैं या फिर माउस को छूते हैं या फिर टच पैड को छूते हैं। टच पैड मतलब लैपटॉप में जो अंगुली तो घिसते हैं उसको टच पैड कहा जाता है, ठीक है। तो इन्हीं सब को छूते हैं, तो ये सब क्या है? या तो इनपुट डिवाइस है या फिर आउटपुट डिवाइस है। तो हम लोग बोलेंगे इनपुट या आउटपुट, ऑप्शन ए, ठीक है। अगला है हमारा माउस का कौन सा बटन सामान्यतः ओके के लिए प्रयोग किया जाता है? तो अभी हमने बताया माउस का कौन सा बटन, राइट क्लिक, यानी कि दायां बटन, ठीक है। माउस का दायां बटन राइट क्लिक, एक मिनट यार, प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करने के लिए कौन सा बटन का प्रयोग किया जाता है? बायां बटन होगा, सॉरी, इसमें ना कंफ्यूजन मुझे भी हो जाता है, मतलब एक्चुअल में देखा जाए तो ट्रिक करते हैं, हाँ लेफ्ट बटन, ठीक है। माउस का बायां बटन जनरली ओके के लिए प्रयोग किया जाता है और दायां बटन से क्या होता है, तो एक स्क्रीन में पॉपअप विंडो ओपन हो जाता है, इस तरह से मेन्यू बहुत सारा आ जाता है, उसमें रिफ्रेश का भी ऑप्शन होता है, बहुत सारा ऑप्शन होता है जिसमें मेनली रिफ्रेश के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो माउस का लेफ्ट बटन ओके के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला है हमारा सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर कौन सा है? तो देखिए सबसे तेज अगर बोलिएगा तो ये जो हम लोग ये प्रिंट है डॉट मैट्रिक्स, जिसमें धीरे धीरे करके प्रिंट करता है, जो रेलवे में यूज होता है, यह बहुत धीरे चलता है, बहुत धीरे। सबसे तेज गति का जो प्रिंटर है उसको बोलते हैं हम लोग लेजर प्रिंटर, ठीक है। लेजर प्रिंटर फटाक के 1 मिनट में 200 पेज, ठीक है, 500 पेज छाप देगा 1 मिनट में, ठीक है, उतना स्पीड होता है लेजर प्रिंटर। अब बोलिएगा भाई साहब ये बताइए कि हम लोग जब जाते हैं रांची में तो बड़ा बड़ा पोस्टर लगा रहता है, ठीक है, बहुत बहुत कंपनी का, सिटी मार्केट, सिटी मॉल, ये फलना ढिमका, जूता चप्पल, अजय देवगन का फोटो, तो वो जो पोस्टर होता है बड़ा बड़ा वो किससे प्रिंट होता है? तो दोस्तों वो जो प्रिंटर होता है ना उसको बोलते हैं हम लोग प्लॉटर। क्या बोलते हैं? प्लॉटर, ठीक है।
प्लोटर से वो प्रिंट होता है, वो भी एक प्रकार का प्रिंटर है जो कि सबसे अच्छा क्वालिटी का प्रिंटर है, प्लोटर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा LCD का पूरा नाम क्या है? तो LCD का फुल फॉर्म है liquid crystal display, liquid crystal display, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक मिनट, ये लेड है यार, sorry, liquid crystal display option D. देखिए स्पेलिंग को बहुत अच्छे से देखिएगा यहाँ पे, ठीक है, वो लेड है, liquid crystal display option D. LCD किसके किसके घर में है ये बताइए भाई, मुझे भी लेना है इस बार दीपावली में। टीवी था ख़राब हो गया तब से नहीं ले आया है, अब इस बार सोच रहे हैं ले लेंगे, देखते हैं पैसा अगर जुगाड़ हो जाता है तो ले लेंगे, ज़्यादा दाम का नहीं लेना है ना। चलिए जब आप लोग खुद के पैसे से लीजिएगा ना तब पता चलेगा। कंप्यूटर सिस्टम में किसके माध्यम से टेक्स्ट और न्यूमेरिक डाटा प्रवेश करने की सबसे आसान पद्धति है? तो देखिए जब भी हम लोग डाटा एंटर करते हैं तो किससे करेंगे, या तो माउस से करेंगे या फिर कीबोर्ड से। तो यहाँ पे क्या ऑप्शन में, कीबोर्ड ऑप्शन में, तो उसको मार दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है कि आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है, आउटपुट डिवाइस जो कंप्यूटर से डेटा बाहर देता है निम्नलिखित संभव बनता है। तो क्या संभव बनाते हैं? डेटा को देखना या प्रिंट करने में, ठीक है। आउटपुट डिवाइस यानी कि प्रिंट करने में, ठीक है, प्रिंटर से प्रिंट नहीं करते हैं या फिर माउस का जो सॉरी कंप्यूटर का जो मॉनिटर होता है उससे देखते हैं, तो वो भी आउटपुट है और प्रिंट करना भी आउटपुट है, ऑप्शन है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी डैश की है। तो डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी क्या है? प्रिंटर पर प्रिंट की जाती है, ठीक है, डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी प्रिंटर पर प्रिंट की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कंप्यूटर के मेमोरी में डाला गया कोई आंकड़ा या निर्देश को क्या माना जाता है? तो जब भी हम कंप्यूटर में कोई भी डेटा यूनिट का, जैसे हम कंप्यूटर में लिख रहे हैं कुछ भी लिख दिए हम, सपोज that लिख लिए SEC PAPER, तो वो जो हम लोग लिखे ना SEC PAPER, ये भी एक प्रकार का डेटा है, ठीक है। तो कंप्यूटर में डाला गया जो भी आंकड़ा है उसको हम लोग डेटा बोलते हैं, ठीक है। कंप्यूटर में मेमोरी में डाला गया कोई आंकड़ा, सॉरी आंकड़ा तो हम लोग डाल दिए अब मेमोरी में, अब भी बोल रहा है ये डाला गया डेटा को क्या बोलेंगे, ठीक है, जो हमने डाला वो डेटा है, SEC PAPER लिखे वो डेटा है। अब ये निर्देश कहाँ गया है? तो मेमोरी में चला गया। अब जो है यह बन जाएगा, ये डेटा बन जाएगा इंफॉर्मेशन, यानी कि हिंदी में बोलेंगे सूचना, ठीक है। हम लोग डालते हैं डेटा, हम लोग क्या डालते हैं? डेटा। डेटा को हिंदी में बोलते हैं आंकड़ा, और वो क्या बनता है कंप्यूटर में जाके, तो डाला गया डेटा बनता है हमारा सूचना, ठीक है, यानी कि इंफॉर्मेशन। तो कंप्यूटर के मेमोरी में डाला गया डेटा, ठीक है, और ये डेटा हम लोग कैसे डालते हैं? कीबोर्ड से डालते हैं। कीबोर्ड से जो डेटा डालते हैं या फिर माउस से, तो कंप्यूटर में डाला गया डेटा ये क्या बनता है? इंफॉर्मेशन बनता है, यानी कि सूचना बनता है, ठीक है। कहाँ पे जाकर? मेमोरी में जाकर। अगला है कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को प्रदर्शित कौन करता है? जो हमारा इंफॉर्मेशन बना मेमोरी में, यह कौन दिखाता है? तो मॉनिटर दिखाता है, ठीक है। मॉनिटर का दूसरा नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं VDU, visual display unit, ठीक है। और यह एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है। रैम का फुल फॉर्म सबको जानते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी। रोम का रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्कैनर, स्कैनर डैश स्कैन करता है। तो स्कैनर क्या स्कैन करता है? तो हमारा जो स्कैनर होता है, ठीक है, ये क्या स्कैन करता है? तो फोटो को भी स्कैन करता है और टेक्स्ट को भी स्कैन करता है। टेक्स्ट मतलब ABCD 1 2 4 जितना भी लिखा हुआ है, ठीक है, लिखा हुआ जो भी चीज़ है वो हो गया हमारा टेक्स्ट। और पिक्चर्स यानी कि फ़ोटो, तब ना हम लोग आधार कार्ड तो देते हैं तो फोटो और लिखा हुआ सब कुछ आ जाता है, यानी कि स्कैनर पिक्चर और टेक्स्ट दोनों स्कैन करता है। नेक्स्ट है हमारा किससे गेम खेलना आसान हो जाता है। तो देखिए जॉय स्टिक उसको बोलते हैं, नाम सही है जॉय, एंजॉय your self यार, फालतू टेंशन ले रहा है। देखिए जीवन में ना बहुत सारा प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन क्या है? एक ही सॉल्यूशन है, जितना भी प्रॉब्लम है सॉल्यूशन एक ही है, सो जाओ। <laughs> ये कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ, ठीक है, ये टेम्प्रोरी सॉल्यूशन हुआ। सॉल्यूशन यही है कि उससे आप भागिए नहीं, उससे जूझिए, लड़िए उससे, ठीक है, और उसको मुसीबत को पीछे कीजिए। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट डैश को डैश प्रकार की कुंजियाँ हैं। तो देखिए कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट, इसको अकेले केवल कंट्रोल दबाइएगा कुछ नहीं होगा, अकेले केवल शिफ्ट दबाइएगा कुछ नहीं होगा, अकेले केवल अल्ट दबाइएगा कुछ भी नहीं होगा। तो जब भी हम लोग इसको प्रयोग करेंगे तो इसके साथ दो को बटन दबाते हैं, कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट। अकेले कुछ काम नहीं करेगा, यह काम करेगा जब इसके साथ और एक आदमी रहेगा, ठीक है, समझ रहे हैं? नहीं समझाते। <laughs> चलिए, तो इसको बोलते हैं मॉडिफायर की, ठीक है। तो कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट को मॉडिफायर की कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? मॉडिफायर की। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे MICR में C का पूरा नाम क्या है? तो देखिए आपने बैंक गया होगा तो वहाँ पे एक मशीन लगा रहता है लाल लाल, फटाक से पैसा को गिन देता है ना, तो वो हम लोग बोलते हैं MICR। Check हो चाहे पैसा काउंट करता है MICR से, MICR। Bank में देखे होंगे लाल लाल मशीन होगा, फुट के सुन आवाज़ करेगा एक और काउंटिंग कर देता है। इसको फुल फॉर्म बोलते हैं मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, ठीक है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर। तो यहाँ पे क्या पूछा है? सी का क्या होता है? कैरेक्टर। कहाँ पे है? Option D, magnetic ink character reader. Next है हमारा यहाँ पे कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? और एक चीज़, अगर आप बैंक में नौकरी चाहते हैं ना, तो बैंक में आपको हर एग्जाम में, चाहे आप किसी भी एग्जाम दीजिए बैंकिंग का, उसमें आपका कंप्यूटर का क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, ठीक है। कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? देखिए जो प्रिंटर है हमारा एक आउटपुट डिवाइस है, ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 29 नंबर, इसमें पूछा गया है किसी विशिष्ट कार्य को, कोई स्पेशल कार्य है को करने के लिए कौन सी कुंजी एक साथ दबाया जाता है। तो देखिए हम लोग दो कुंजी यूज करते हैं मॉडिफायर की, और मॉडिफायर की ऑप्शन में नहीं रहेगा तो हम लोग मारेंगे क्या, तब मारिएगा आप लोग कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल मजनू कंट्रोल। तो कंट्रोल के साथ आप जो है यूज करते हैं दो की, ठीक है, स्पेशल की। नेक्स्ट हम लोग का क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब अंतिम लेसन है आज का मेमोरी, ठीक है। मेमोरी कहाँ पे पाया जाता है? सीपीयू में। और एक बार सीपीयू में कितने चीज़ पाए जाते हैं? तीन चीज़। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू, इसमें तीन चीज़ पाया जाता है। क्या क्या? पहला पाया जाता है आपका सीयू कंट्रोल यूनिट, ठीक है, सीयू कंट्रोल यूनिट। दूसरा क्या पाया जाता है? ALU arithmetic logical unit. और तीसरा क्या पाया जाता है? तो मेमोरी पाया जाता है। मेमोरी को चिप के नाम से भी जानते हैं। सीयू कंट्रोल यूनिट का क्या काम होता है? कंट्रोल करने का काम होता है। ALU यानी कि एरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट का क्या काम होता है? तो मैथ से संबंधित जो भी डाटा होता है उसको कैलकुलेशन करने का काम होता है, ठीक है। और मेमोरी क्या करता है? डेटा को स्टोर करता है, ठीक है। चलिए तो अब हमारा हो गया। और एक चीज़, मेमोरी दो प्रकार का होता है। एक होता है जो कि लाइन कट गया तो ख़त्म, ठीक है, और एक है कि लाइन रहा चाहे रहे चाहे कटे उसमें डेटा स्टोर रहेगा। जैसे चिप जो होता है, हम लोग चिप लगाते हैं बाहर से, उसमें लाइन कटे या रहे डेटा तो स्टोर रहेगा, ठीक है। और एक होता है कि अगर लाइन कट गया, जैसे कंप्यूटर में कोई काम कर रहे हैं अचानक से लाइन कट गया तो फिर से शुरू करना पड़ता है, ठीक है। तो उसको बोलते हैं जो वॉलेटाइल। वॉलेटाइल जो लाइन कट गया ख़त्म हो गया। नॉन वॉलेटाइल जो नहीं ख़त्म होगा, नहीं ख़त्म होगा मतलब नॉन वॉलेटाइल, नहीं मतलब नॉन, ठीक है। जो ख़त्म हो जाएगा, लाइन कटा और ख़त्म डेटा, उसको बोलेंगे वॉलेटाइल। जो नहीं ख़त्म होगा उसको बोलेंगे नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन है, बिजली बंद कर दिए जाने के बाद जो स्टोरेज अपना डाटा रखती है, यानी कि नहीं खोता है, ठीक है, बिजली बंद कर दिए और अपना डाटा रखती है, ठीक है, यानी कि नहीं खोता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Non volatile. अगर खो देगा तो क्या बोलेंगे? वॉलेटाइल, ठीक है। तो यहाँ पे डाटा को नहीं खोता है, ठीक है, किसी भी कीमत पे डेटा को नहीं खोएंगे, चाहे आप लाइन दीजिए चाहे नहीं दीजिए, तो उसको बोलेंगे नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। अगला है हमारा सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया में हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ठीक है।
देखिए हार्ड डिस्क है हमारा, मतलब सिंपली सी चीज़ समझिए ना कि चिप में जो हमारा कोई भी प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, उसको कॉपी करेंगे तो इसको क्या बोलेंगे, ठीक है। एक मिनट यार, क्या काट रहा है भाई साहब। चलिए, तो देखिए कोई भी चीज़ हम लोग जैसे मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं ना, ठीक है, तो ये क्या होता है, एक प्रकार का प्रोग्राम को कॉपी कर रहे हैं, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिए, सॉरी इंस्टॉल कर लिए, डाउनलोड नहीं इंस्टॉल कर लिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इंस्टॉलेशन। सेकेंडरी स्टोरेज से मीडिया हार्ड डिस्क में हम लोग अपने जो चिप में डाउनलोड कर लेते हैं मोबाइल के इंटरनल स्टोरेज में, तो ये क्या है, इंस्टॉलेशन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे, आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी होती है? तो कंप्यूटर में हमारा जो होता है रैम होता है, हम लोग बाहर से लगाते हैं रोम, ठीक है। तो हम लोग के कंप्यूटर में क्या रहता है, राम, राम नहीं, चलिए जो भी बोलिए, राम बोलिए चाहे रैम बोलिए, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है, रैम। कंप्यूटर में क्या होता है, रैम होता है, ऑप्शन है। नेक्स्ट आगे देख लेते हैं, जब आप पीसी का फुल फॉर्म होता है पर्सनल कंप्यूटर, ठीक है। जब आप पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ स्टोर होता है? तो देखिए जब हम काम करते हैं ना कंप्यूटर में, तो वो कंप्यूटर के कहाँ रहेगा, कंप्यूटर के रैम में ही रहेगा, ठीक है। अस्थायी बोला है यानी कि कुछ समय के लिए, ठीक है। अस्थायी जाएगा रोम, अस्थायी चाहिए तो रोम, अस्थायी रैम, ठीक है। ये कंप्यूटर में रहता है अस्थायी रैम में। नेक्स्ट है हमारा, कंप्यूटर में कितने प्रकार की मेमोरी पाई जाती है? तो कंप्यूटर में जो है दो प्रकार की मेमोरी पाई जाती है, ठीक है। कितने प्रकार की? दो प्रकार की, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे कंप्यूटर के स्टोरेज डिवाइस है। कंप्यूटर के स्टोरेज डिवाइस कौन सा है? तो देखिए कंप्यूटर का स्टोरेज डिवाइस सीपीयू में क्या पाया जाता है? तो मेमोरी पाया जाता है। तो मेमोरी यहाँ पे है, कंट्रोल यूनिट ये नहीं होगा, सॉरी कंट्रोल का संकलन ये नहीं होगा, ALU नहीं होगा, रैम होगा। रैम क्या है? एक प्रकार का मेमोरी है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, रैम, ठीक है। कंप्यूटर में स्टोरेज डिवाइस क्या पाया जाता है? रैम। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे, कंप्यूटर के जिस भाग में डेटा एवं प्रोग्राम रखे जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो कंप्यूटर के जिस भाग में हम लोग डेटा या प्रोग्राम को रखते हैं उसको मेमोरी कहा जाता है यार ना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है कि फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंधित रखता है? तो हमारा जो फ्लॉपी डिस्क है वह एक प्रकार का क्या है? तो ये एक प्रकार का एक्सटर्नल है। क्या है? एक्सटर्नल, यानी कि बाहर से लगाते हैं फ्लॉपी डिस्क को। एक्सटर्नल मतलब नॉन वॉलेटाइल, मतलब लाइन कटेगा फिर भी डाटा ये रखा ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे वॉलेटाइल दिया है, वॉलेटाइल नहीं होगा, वॉलेटाइल मतलब लाइन कटेगा तो ख़त्म, लेकिन बाहर से जो भी आएगा उसमें लाइन कटे या रहे उससे उसको कोई मतलब नहीं, ठीक है, उसमें डेटा स्टोर रहेगा।
अगला है सीडी का पूरा नाम क्या है? तो सीडी से कौन कौन फिल्म देखे हैं? सीडी एक डिश चला, दो डिश चला, ठीक है। सीडी में देखते थे ना पहले, एक डिश, दो डिश, डीवीडी, कैसेट, सीडी, और उसको दबाते थे, घूमता था, चलता था। तो कॉम्पैक्ट डिस्क इसको बोलते हैं, सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा सुपर कंप्यूटर के फ्लॉपी की क्षमता कितनी होती है? तो हमारा सुपर कंप्यूटर होता है उसकी क्षमता कितनी होती है? दोस्तों 500 मेगा फिलिप, सुपर कंप्यूटर की क्षमता मापी जाती है मेगा फिलिप में, ठीक है, 500 मेगा फिलिप होता है। नेक्स्ट है हमारा हार्ड डिस्क ड्राइव को किस प्रकार का स्टोरेज माना जाता है? जो हमारा हार्ड डिस्क होता है, ठीक है, या किस प्रकार का स्टोरेज डिवाइस होता है? तो हार्ड डिस्क हमारा नॉन वॉलेटाइल होता है या वॉलेटाइल होता है? तो हार्ड डिस्क जो है हमारा नॉन वॉलेटाइल होता है, ठीक है, मतलब इसमें लाइन रहे या नहीं रहे, इसमें डेटा अगर है तो वह नहीं मिटेगा, ठीक है। तो हार्ड डिस्क नॉन वॉलेटाइल होता है। किसी को चाहिए तो बोलिएगा, मेरे पास एक्स्ट्रा है, लेकिन पैसा लेंगे यार। <laughs> चलिए उसको दुकान में जाके बेच देंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का बिल्ट इन मेमोरी है? तो कंप्यूटर का बिल्ट इन मेमोरी यानी कि कंप्यूटर के साथ में दिया जाता है। तो कंप्यूटर में क्या पाया जाता है? रैम पाया जाता है, सिंपल से बात है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे फ्लैश क्या है? तो फ्लैश क्या है? फ्लैश एक प्रकार का मेमोरी तो है, लेकिन क्या रैम है या रोम है? तो देखिए फ्लैश मेमोरी जो है आपका इंटरनल होता है। हम लोग के जो कंप्यूटर में मेमोरी यूज किया गया है इसको फ्लैश मेमोरी बोला जाता है, ठीक है। मोबाइल में कौन सा मेमोरी यूज किया जाता है? फ्लैश, तो ये आपका रैम है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सेल फोन में जो हमारा सेल फोन है इसमें किस प्रकार की मेमोरी का यूज किया जाता है? अरे यार अभी बता दिए, फ्लैश, ऑप्शन बी, ठीक है। कंप्यूटर में फ्लैश मेमोरी का यूज किया जाता है जो कि एक प्रकार का रैम है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है? तो इंटरनल स्टोरेज जो है ये किस प्रकार का स्टोरेज है? देखिए इंटरनल जो है हमारा यह प्राइमरी स्टोरेज है, ठीक है। इंटरनल क्या है? प्राइमरी, और जो बाहर से आएगा उसको बोलते हैं सेकेंडरी, ठीक है। सेकेंडरी वही होता है जो बाहर से आता है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे किस मेमोरी में रखा गया डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाएगा? तो देखिए इसको बोलेंगे वोलाटाइल। अगर वोलाटाइल नहीं रहेगा तो बोलेंगे रैम, क्योंकि रैम वोलाटाइल का उदाहरण है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा वोलाटाइल रैम, ठीक है। मतलब डाटा लाइन गया तो गया, और रोम अगर रहेगा तो नहीं जाएगा, ठीक है। अगला है हमारा, अच्छा सीडी क्या है? सीडी तो हम लोग बाहर से डालते हैं, तो ये क्या है? मतलब वोलाटाइल है या नॉन वोलाटाइल? नॉन वोलाटाइल है, ठीक है, क्योंकि इसमें आप निकाल लीजिए फिर भी यह इसका अगर दो का फिल्म है तो दो का फिल्म रहा ही रहेगा।
नेक्स्ट है आपका कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार रख सकता है क्या कहलाता है? तो चिप बोलते हैं, चिप, ठीक है। अगला है CD ROM का फुल फॉर्म क्या है? तो CD से फुल फॉर्म हो जाता है कॉम्पैक्ट डिस्क, are से रीड, ओ से ओनली, एम से मेमोरी, यानी कि compact disc read only memory कहाँ पे है? Compact disk read only memory, option B, ठीक है। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है हमारा स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्या है? तो स्टोरेज माध्यम की सबसे जो छोटी यूनिट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बिट बोलते हैं, बिट, ठीक है, क्या बोलते हैं? बिट। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कंप्यूटर के संदर्भ में, कंप्यूटर के संदर्भ में रैम का फुल फॉर्म है, सिंपल है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। कहाँ है? Random access memory, option B. Next है आपका अंतिम दो क्वेश्चन, मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? तो मेमोरी जो शब्द है हमारा यह किससे संबंधित है? स्टोरेज, स्टोर करते हैं मेमोरी में, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी स्टोरेज, ठीक है। अगला हमारा सेव कर, मतलब जब हम लोग सेव कर देते हैं कंप्यूटर बंद करने पर भी आपका डाटा यथावत रहेगा, ठीक है। सेव कर बंद कर देने पर भी आपका डाटा कहाँ पे यथावत रहेगा? तो सेकेंडरी स्टोरेज में, ठीक है, सेकेंडरी स्टोरेज ऑप्शन बी। बाहर का जो रहेगा ना वो पूरा हैवी रहता है और इंटरनल में लाइन गया तो ख़त्म, ठीक है, ऑप्शन सी। तो कंप्यूटर यहाँ से कंप्लीट होता है। अब कल आपका होगा तो अंतिम दो क्वेश्चन पर्सनल कंप्यूटर से है, लेसन 5। इसमें है हमारा निम्न में से कौन CPU के लिए सामान्य गणित परफॉर्म करता है? तो गणित का कौन काम करता है? CPU के अंदर तीन भाग होता है, ALU, AU और मेमोरी। तो इसमें गणित का कौन काम करता है? ALU, arithmetic logical unit, option A, बिल्कुल सही। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे मदरबोर्ड के कंपोनेंट्स के बीच इंफॉर्मेशन किसके माध्यम से ट्रेवल करता है? तो मदरबोर्ड जो होता है उसमें इंफॉर्मेशन किसके माध्यम से जाता है? तो जो भी मदरबोर्ड होता है उसमें जो है इंफॉर्मेशन बस के माध्यम से जाता है। आदमी हो चाहे इंफॉर्मेशन हो, किससे जाएगा? बस से जाएगा, ठीक है। चलिए कल से आपका आधा घंटा का क्लास होगा और फिर मतलब आधा घंटा से भी 20 मिनट का क्लास होगा, ठीक है, क्योंकि आज मैंने जो है आपका 60% एबव जितना भी है इम्पोर्टेंट 60% क्लास करवा दिया है, ठीक है। और एक दो वीडियो में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी दे दूंगा। चलिए काफ़ी लंबा वीडियो है, अगर आपने देखा है लास्ट तक तो thank you. आपको कैसे पहचानेंगे कि आपने लास्ट तक देखा है, ठीक है, तो आप लोग लिख दीजिएगा यार, क्या लिख दीजिएगा हाई, पहचान लेंगे कि आप लोग लास्ट तक टिके रहे। Thank you दोस्तों, जिसको सेक का चाहिए मैं जल्दी ही वीडियो ला दूंगा, ठीक है, previous year question paper and और क्या बोलूँगा, bye bye, thank you, all the best. अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए, जिनका एग्ज़ाम सामने हो और जिनका एग्ज़ाम नहीं है उन लोग प्रिपरेशन करिए, ठीक है। खाली टाइम डेली 2 घंटा पढ़ाई कीजिए जिनका एग्ज़ाम नहीं है। जैसे अभी मारवाड़ी कॉलेज का एग्ज़ाम चल रहा है तो आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए 8-9 घंटा। बाय।